ये आकाशवाणी रायपुर है। प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ मैं वैशाली गुलाब। और अब पेश हैं आज के मुख्य समाचार। ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग और कोयला घोटाला मामले में विभिन्न आरोपियों की एक सौ बावन करोड़ रुपये से अधिक की चल अचल संपत्ति अटैच की। सौम्या चौरसिया की ईडी रिमांड अवधि चार दिन के लिए बढ़ाई गई। अन्य गिरफ्तार आरोपियों को तेरह दिसंबर के लिए न्यायिक रिमांड पर भेजा गया। जी ट्वेंटी के चौथे वित्त कार्य समूह की बैठक अगले साल सितंबर में छत्तीसगढ़ में होगी। देश की छठवीं semi high speed train Vande Bharat express Bilaspur से नागपुर के बीच चलाई जाएगी। प्रधानमंत्री कल नागपुर में इस ट्रेन को झंडी दिखाकर रवाना करेंगे। और स्वतंत्रता संग्राम सेनानी और अमर शहीद वीरनारायण सिंह के बलिदान दिवस पर आज प्रदेशभर में विभिन्न कार्यक्रम आयोजित कर उन्हें श्रद्धांजलि दी गई। अब समाचार विस्तार से। प्रवर्तन निदेशालय ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग और कोयला घोटाले मामले में निलंबित आईएएस समीर बिश्नोई, मुख्यमंत्री सचिवालय की उप सचिव सौम्या चौरसिया, कारोबारी सूर्यकांत तिवारी, लक्ष्मीकांत तिवारी और सुनील अग्रवाल को आज अतिरिक्त जिला और सत्र न्यायाधीश अजय सिंह राजपूत की विशेष अदालत में पेश किया गया। सुनवाई के बाद अदालत ने समीर बिश्नोई, सूर्यकांत तिवारी, लक्ष्मीकांत तिवारी और सुनील अग्रवाल को तेरह दिसंबर तक के लिए न्यायिक रिमांड पर भेज दिया है। वहीं सौम्या चौरसिया की ईडी रिमांड अवधि चार दिन के लिए और बढ़ा दी गई है। कोर्ट ने यह भी कहा है कि अगली बार सभी आरोपियों की पेशी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए होगी। अदालत ने अति आवश्यक होने पर ही आरोपियों को कोर्ट लाने के निर्देश दिए हैं। इस बीच ईडी ने इस मामले में सभी आरोपियों की एक सौ बावन करोड़ रुपये से अधिक की चल अचल संपत्ति अटैच कर ली है। ये कार्रवाई पच्चीस रुपये प्रति टन कोयले पर उगाही मामले में की गई है। इनमें सूर्यकांत तिवारी की पैंसठ संपत्तियां, सौम्या चौरसिया की इक्कीस, समीर बिश्नोई की पांच और शेष संपत्तियां सुनील अग्रवाल और लक्ष्मीकांत तिवारी से जुड़ी हुई है। कुर्क की गई चल अचल संपत्ति में नकदी, आभूषण, फ्लैट, कोयला, वाशरी और छत्तीसगढ़ में स्थित भूखंड शामिल हैं। ईडी ने विशेष अदालत में आरोपियों के खिलाफ करीब आठ हजार पन्ने का चालान पेश किया है। इसमें बड़ी संख्या में जमीनों के खरीद फरोख्त के अभिलेख शामिल हैं। उल्लेखनीय है कि ईडी ने कोरबा और रायगढ़ के डीसी कार्यालयों में खनन विभागों सहित पचहत्तर से अधिक स्थानों पर तलाशी ली और अनेक साक्ष्य एकत्र किए हैं। ईडी की जांच में सामने आया है कि पिछले दो साल में कम से कम 540 करोड़ रुपये की उगाही की गई है। दागी संपत्तियों के और हस्तांतरण को रोकने के लिए अनंतिम कुर्की आदेश जारी किया गया है।
जी ट्वेंटी के चौथे वित्त कार्य समूह की बैठक अगले साल सितंबर 2023 में छत्तीसगढ़ में होगी। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने ट्वीट कर यह जानकारी साझा की है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत द्वारा जी ट्वेंटी की अध्यक्षता की तैयारी को लेकर कल वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से उच्च स्तरीय बैठक ली। इसमें केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, विदेश मंत्री एस जयशंकर, छत्तीसगढ़ की राज्यपाल अनुसुईया उइके सहित सभी राज्यों के राज्यपाल, उपराज्यपाल और मुख्यमंत्री शामिल हुए। बैठक में छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री ने प्रधानमंत्री को आगंतुकों को विश्व स्तरीय व्यवस्था उपलब्ध कराने के लिए आश्वस्त किया। प्रधानमंत्री ने कहा कि जी ट्वेंटी की अध्यक्षता करने का भारत को उत्कृष्ट अवसर प्राप्त हुआ है। इस दौरान हमें अतिथि देवो भव की सांस्कृतिक परंपरा और विविधता में एकता की भावना को विश्व को प्रदर्शित करना है। इसमें सभी राज्यों को अपनी कला संस्कृति और अपनी विशिष्टता दिखाने का अवसर मिलेगा। उल्लेखनीय है कि भारत की अध्यक्षता में अगले साल नौ और दस सितंबर को जी ट्वेंटी का अट्ठारहवां शिखर सम्मेलन नई दिल्ली में होगा। ये सम्मेलन वसुधैव कुटुम्बकम के आदर्श पर आयोजित किया जाएगा। इस बीच भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष और सांसद अरुण साव ने जी ट्वेंटी की बैठक छत्तीसगढ़ में सुनिश्चित करने के लिए प्रधानमंत्री के प्रति आभार व्यक्त करते हुए कहा है कि इससे राज्य की संस्कृति और अतिथि देवो भव की भावना का दुनिया भर में फैलाव होगा। देश की छठवीं semi high speed train Vande Bharat express कल से बिलासपुर से नागपुर के बीच चलाई जाएगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नागपुर में इस ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर रवाना करेंगे। ये ट्रेन कल शाम बिलासपुर स्टेशन पहुंचेगी। बिलासपुर स्टेशन में ट्रेन के प्रथम यात्रियों और क्रू स्टाफ का स्वागत रेलवे प्रशासन द्वारा किया जाएगा। वंदे भारत एक्सप्रेस के स्वागत अवसर पर शाम को रेल परिवार के सदस्यों द्वारा विभिन्न रंगारंग सांस्कृतिक कार्यक्रम प्रस्तुत किए जाएंगे। इस दौरान यात्रियों से इस ट्रेन की यात्रा के अनुभव के बारे में फीडबैक भी लिया जाएगा। इस अवसर पर बिलासपुर स्टेशन में सांसद अरुण साव सहित अन्य जनप्रतिनिधि, रेलवे के अधिकारी और नागरिक मौजूद रहेंगे। वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन का नियमित परिचालन बारह दिसंबर से किया जाएगा। इसके लिए आरक्षण आज से शुरू हो गया है। स्वतंत्रता संग्राम सेनानी और अमर शहीद वीर नारायण सिंह के बलिदान दिवस पर आज प्रदेशभर में विभिन्न कार्यक्रम आयोजित कर उन्हें श्रद्धांजलि दी जा रही है। राज्यपाल अनुसुईया उइके ने शहीद वीर नारायण सिंह को नमन करते हुए लोगों से ऐसे वीर नायक के योगदान को याद कर देश के प्रति अपनी जिम्मेदारियों का निर्वहन करने का आह्वान किया है। आदिम जाति विकास मंत्री डॉक्टर प्रेमसाय सिंह टेकाम ने शहीद वीर नारायण सिंह बलिदान दिवस के अवसर पर आज रायपुर में आयोजित कार्यक्रम में स्वर्गीय राजीव गांधी स्मृति प्रयास आवासीय विद्यालयों के प्रतिभाशाली अंठावन विद्यार्थियों को सम्मानित किया। शहीद वीर नारायण सिंह की स्मृति में आज से पंडित दीनदयाल उपाध्याय ऑडिटोरियम में तीन दिवसीय राज्य स्तरीय चित्रकला प्रतियोगिता की शुरूआत हुई। प्रतियोगिता के पहले दिन एक प्रतिभागी शामिल हुए। वहीं भारतीय जनता पार्टी के नेताओं और कार्यकर्ताओं ने बालोद बस स्टैंड स्थित शहीद वीरनारायण सिंह की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर उनकी शहादत को नमन किया। कार्यक्रम में भाजपा के क्षेत्रीय संगठन महामंत्री अजय जामवाल, प्रदेश संगठन महामंत्री पवन साय सहित अन्य पदाधिकारी मौजूद थे। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष अरुण साव ने शहीद वीरनारायण सिंह की पुण्यतिथि पर उन्हें श्रद्धासुमन अर्पित करते हुए कहा कि आज की युवा पीढ़ी को शहीद वीर नारायण सिंह के त्याग, तपस्या और बलिदान से प्रेरणा लेनी चाहिए। प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी रायपुर से सुन रहे हैं।
छत्तीसगढ़ की खबरों से है आपका वास्ता और खबरों की विश्वसनीयता से है हमारा वास्ता। आकाशवाणी समाचार रायपुर के प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ ही हमारे समसामयिक कार्यक्रम आप रेडियो के अलावा अपने मोबाइल पर भी सुन सकते हैं। आकाशवाणी समाचार फेसबुक, ट्विटर और यूट्यूब पर भी उपलब्ध है। हमारा Facebook page Chhattisgarh news on AIR, Twitter handle CG AIR news और हमारा यूट्यूब चैनल है Chhattisgarh एआईआर न्यूज। तो अब रेडियो के साथ ही आपके मोबाइल के जरिए भी हम पहुंच रहे हैं आप तक। छत्तीसगढ़ की हर खबर के लिए सुनते रहिए आकाशवाणी समाचार।
और अब आगे बढ़ते हैं बाकी के समाचारों की ओर। दुर्ग जिले के कुम्हारी में निर्माणाधीन ओवरब्रिज से मोटरसाइकिल के गिरने से इसमें सवार एक दंपत्ति की मौत हो गई। इस दुर्घटना में बारह वर्षीय बालिका घायल हो गई। वहीं एक अन्य घटना में कार के अनियंत्रित होकर निर्माणाधीन ओवरब्रिज से जा टकराने से एक युवक गंभीर रूप से घायल हो गया। इस मामले में ठेका कंपनी के खिलाफ जुर्म पंजीबद्ध कर लिया गया है। वहीं पीड़ित परिवार को आर्थिक सहायता उपलब्ध कराई गई है। हादसे के बाद निर्माणाधीन ओवरब्रिज के दोनों ओर सीमेंट का अवरोध लगाया गया है। साथ ही चारों स्थानों पर कंक्रीट वॉल बैरिकेडिंग की गई है। इसके अलावा ओवरब्रिज के दोनों छोर पर सुरक्षा के लिए जवानों की ड्यूटी भी लगाई गई है। जांजगीर चांपा जिले के अपर कलेक्टर एसपी वैद्य ने पामगढ़ तहसील के अंतर्गत पामगढ़, मेहंदी, मेऊ, लोहरसी और खरौद तथा जांजगीर तहसील के अंतर्गत खोखरा स्थित धान खरीदी केन्द्र का औचक निरीक्षण किया। अपर कलेक्टर ने निरीक्षण में अव्यवस्था और गड़बड़ी पाए जाने पर खरौद के धान खरीदी केन्द्र प्रभारी को हटाने तथा केन्द्र में अनुपस्थित पटवारी को निलंबित करने के निर्देश दिए। वहीं तहसीलदार की टीम ने जरवे गांव में एक व्यक्ति के मकान से करीब 400 क्विंटल धान और 1700 नग बारदाना जब्त करने की कार्रवाई की है। इसके अलावा सार्वजनिक वितरण प्रणाली का 80 क्विंटल चावल भी जब्त किया है। प्रादेशिक समाचार एकांश आकाशवाणी रायपुर द्वारा प्रस्तुत कार्यक्रम जिले की चिट्ठी का प्रसारण कल शाम छह बजकर पांच मिनट से छह बजकर दस मिनट तक किया जाएगा। इस कार्यक्रम को छत्तीसगढ़ स्थित आकाशवाणी के सभी केन्द्र रिले करेंगे। इस बार के अंक में कांकेर जिले की गतिविधियों के बारे में जानकारी दी जाएगी।
और अब पेश है मौसम का हाल। मौसम विभाग के मुताबिक चक्रवाती तूफान मंडौस का अवशेष अवदाब के रूप में परिवर्तित होकर उत्तर तमिलनाडु के ऊपर स्थित है। इसके प्रभाव से छत्तीसगढ़ में काफी मात्रा में बंगाल की खाड़ी से नमी आने के कारण बादल छाए हुए हैं। आगामी 24 घंटों के दौरान प्रदेश के उत्तरी भाग में आंशिक रूप से बादल छाए रहेंगे और मौसम शुष्क रहेगा। वहीं दक्षिणी हिस्से में भी आंशिक रूप से बादल छाए रहने की संभावना है। साथ ही बस्तर संभाग में एक दो स्थानों पर बारिश भी हो सकती है। और अब कुछ खबरें संक्षेप में। प्रजापिता ब्रह्मकुमारी ईश्वरी विश्वविद्यालय की क्षेत्रीय प्रशासिका राजयोगिनी ब्रह्मकुमारी कमला दीदी का आज निधन हो गया। उनके निधन पर राज्यपाल अनुसुईया उइके, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल, भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष अरुण साव और नेता प्रतिपक्ष नारायण चंदेल सहित अन्य नेताओं ने श्रद्धांजलि अर्पित की है। भारतीय जनता पार्टी की भिलाई इकाई द्वारा जुनवानी से शंखनाद यात्रा की शुरूआत की गई है। इस पदयात्रा के तहत पार्टी पदाधिकारी और कार्यकर्ता नगर निगम क्षेत्र के सभी सत्तर वार्डो का भ्रमण करेंगे। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश उपाध्यक्ष और दुर्ग संभाग प्रभारी भूपेन्द्र सवन्नी तथा प्रदेश महामंत्री संगठन पवन साय की मौजूदगी में बालोद विधानसभा क्षेत्र की सांगठनिक गतिविधियों को लेकर बैठक आयोजित की गई। नगरीय प्रशासन मंत्री डॉक्टर शिवकुमार डहरिया ने रायपुर जिले के आरंग विकासखंड के ग्राम संडी और कुकरा में करीब एक करोड़ उनहत्तर लाख रूपये के विभिन्न विकास कार्यों का लोकार्पण किया। फाइलेरिया उन्मूलन के लिए रायपुर, गरियाबंद और बलौदाबाजार जिले में 12 से 18 दिसंबर तक विशेष अभियान चलाया जाएगा। बीजापुर जिले में प्रभारी मंत्री कवासी लखमा और बस्तर विकास प्राधिकरण के अध्यक्ष लखेश्वर बघेल की मौजूदगी में बस्तर विकास प्राधिकरण की बैठक आयोजित की गई। कोंडागांव जिले की शासकीय प्राथमिक शाला मुरारीपारा बड़ेबेंद्री में सड़क सुरक्षा सप्ताह के अंतर्गत जागरूकता अभियान चलाया गया। इस दौरान विद्यार्थियों और शिक्षक शिक्षिकाओं को सड़क सुरक्षा संबंधी नियमों का पालन करने की शपथ दिलाई गई। मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी में 28 फरवरी तक प्राथमिक समितियों और लैंप्स के जरिए पंजीकृत किसानों से मक्का की खरीदी की जाएगी। रायगढ़ जिले की पुलिस महिला रक्षा टीम द्वारा हमर बेटी हमर मान अभियान के तहत थाना कोतरा रोड क्षेत्र के ग्राम धनागर स्थित स्कूल में जागरूकता कार्यक्रम आयोजित किया गया। जांजगीर चांपा जिले में शिवरीनारायण क्षेत्र के ग्राम केसला के पास ट्रैक्टर की टक्कर से मोटरसाइकिल सवार सीआरपीएफ के एक जवान की मौत हो गई। और भिलाई थाना भट्टी की पुलिस टीम ने महादेव आईडी के नाम पर ऑनलाइन सट्टा संचालित करने के मामले में हिमाचल प्रदेश के शिमला से तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया है। आरोपियों के पास से दो लैपटॉप, एक टैबलेट, पांच मोबाइल, तीन एटीएम और एक चेकबुक जब्त किया गया है। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग और कोयला घोटाला मामले में विभिन्न आरोपियों की एक सौ बावन करोड़ रुपए से अधिक की चल अचल संपत्ति अटैच की। सौम्या चौरसिया की ईडी रिमांड अवधि चार दिन के लिए बढ़ाई गई। अन्य गिरफ्तार आरोपियों को तेरह दिसंबर तक के लिए न्यायिक रिमांड पर भेजा गया।
जी ट्वेंटी के चौथे वित्त कार्य समूह की बैठक अगले साल सितंबर में छत्तीसगढ़ में होगी। देश की छठवीं semi high speed train Vande Bharat express Bilaspur से नागपुर के बीच चलाई जाएगी। प्रधानमंत्री कल नागपुर में इस ट्रेन को झंडी दिखाकर रवाना करेंगे। और स्वतंत्रता संग्राम सेनानी और अमर शहीद वीर नारायण सिंह के बलिदान दिवस पर आज प्रदेशभर में विभिन्न कार्यक्रम आयोजित कर उन्हें श्रद्धांजलि दी गई। इसी के साथ प्रादेशिक समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।